अगर चाहते हैं भविष्य परिवर्तन, मनचाहा फल, सफलता, हर समस्या का ज्योतिष समाधान, तो संपर्क करें राष्ट्रपति द्वारा सम्मानित व भारत गौरव अवार्ड प्राप्त ज्योतिषाचार्य पंडित कृष्ण कुमार पांडे जी को। Marriage problem, business problem, interfaith marriage, मंगल दोष, काल सर्प, मूल शांति, हर प्रकार की पूजा के लिए।
तीस साल के अनुभव के साथ सही व सार्थक नाम विश्वविख्यात ज्योतिष आचार्य पंडित कृष्ण कुमार पांडे। कॉल करें 408-480-5477 और विजिट www.hindupriestusa.com।
वास्तुशास्त्र यानी living in harmony with the earth. वास्तुशास्त्र बरसात में छतरी लेकर चलने के समान है। जीवन के नेगेटिव इफेक्ट से अपने आप को, घर, परिवार, बिजनेस आदि को बचाया जा सकता है। वास्तु के पंच तत्व सिद्धांतों के मुताबिक रहने से आपको हर काम में तृप्ति, सफलता व मानसिक संतोष मिलेगा। वास्तुशास्त्र संबंधित पर्सनल कंसल्टेशंस के लिए संपर्क करें 25 सालों से अधिक रिसर्च व एक्सपीरियंस के साथ Divine Vastu CONSULTANT REWA KUMAR से, जिनका फोन नंबर है 510-868-3338. That is 510-868-3338. Remember, living in harmony with the earth.
जय माता दी लिसनर्स, आप सब लोगों का एक बार फिर से स्वागत है इस कार्यक्रम में एस्ट्रो वास्तु सॉल्यूशन में। इस कार्यक्रम को लेकर के आती हैं, आप सब लोगों को पता है, वास्तु विशेषज्ञ रेवा जी, जिन्हें 25 वर्षों से भी अधिक का अनुभव प्राप्त है वास्तु के क्षेत्र में। इन्होंने बड़ा ही गहरा अध्ययन किया है इस क्षेत्र में और उसी अनुभव के कारण जो है बे एरिया में ही नहीं बल्कि स्टेट्स के डिफरेंट पार्ट में रेवा जी विजिट करके बहुत सारे लोगों को वास्तु दोष से परेशानियों, आने वाली परेशानियों को दूर करने में सहायक रही हैं। तो लिसनर्स, यदि आपको ऐसा लगता हो आपके घर पे, होटल में, मोटल में, बिजनेस प्लेस पर, work place, study room, bedroom या और कहीं पर लगता हो कि वास्तु दोष के कारण आपको तनाव का जो है तनाव से आप घिरे हुए हैं, आपका मन नहीं लग रहा है, स्ट्रेस में है, परेशानियों में हैं, तो आप बेहिचक रेवा जी से बात कर सकते हैं। रेवा जी से बात करने के लिए आपको करना होगा कॉल, और कॉलिंग नंबर है 408-912-5565, 408-912-5565। ये नंबर है रेडियो स्टूडियो का, और रेवा जी यहाँ पर उपस्थित हैं आपके वास्तु से जुड़े हुए सभी प्रश्नों का जवाब देने के लिए। यदि आप यहाँ पर रेवा जी से बात नहीं कर सकते हैं तो आप उन्हें उनके पर्सनल नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। पर्सनल नंबर है 510-868-3338, 510-868-3338। और अगर आपको विशेष जानकारी प्राप्त करना हो रेवा जी के बारे में या रेवा जी के द्वारा बताए हुए तमाम सारे रेमेडीज़ के बारे में, तो आप उनकी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। वेबसाइट है W W W divine Vastu dot net, divine Vastu dot net और उनकी ईमेल आईडी है divine A V C at Gmail dot com, divine A V C at Gmail dot com. ये है आपका रेवा जी से बात करने का डिटेल्स। तो लिसनर्स, अगेन यदि आपको कहीं किसी भी प्रकार का कोई लगता हो कि वास्तु दोष छिपा हुआ है restaurant, hotel, motel, gas station या स्टोर्स में या अपार्टमेंट में या ऑफिस में, तो आप रेवा जी से बात करें, कॉल करें। रेवा जी से बात करने का अगेन नंबर है four zero eight nine one two five five six five, जो बिना तोड़ फोड़ किए हुए आपके घर में जो है खुशियां लाने के लिए रेमेडीज देती हैं वास्तु से जुड़े हुए। तो रेवा जी, आपका हम स्वागत करते हैं। बहुत सारे कॉलर्स आपका इंतजार कर रहे हैं बेसब्री से आपकी रेमेडीज को जानने के लिए।
नमस्कार आचार्य जी और हमारे जितने भी सब लिसनर्स हैं आपको भी मेरा नमस्कार।
आ, रेवा जी, आज लोग कॉल तो बहुत कर ही रहे हैं, लेकिन कॉल कर, कॉल का सिलसिला जारी करने से पहले मैं थोड़ा सा अपने अपने प्रश्न को आपसे जोड़ना चाहता हूं कि वास्तु वाकई इसको साइंस के रूप में माना जाए, हालांकि मैं तो मानना मानता हूं, लेकिन कई बार लोग जो हैं इसके बारे में तर्क और वितर्क करते हैं, आर्गुमेंट करते हैं कि कहीं यह अंधविश्वास तो नहीं है।
जी। जी जी। जी। बिल्कुल।
मैं तो जानता हूं कि ये वास्तु शास्त्र है, ये वास्तु शास्त्र है।
जी नहीं, बहुत अच्छा सवाल है। बिल्कुल बिल्कुल। शास्त्र है।
शास्त्र का शब्द जुड़ते ही जो है वह धर्म से जुड़ जाता है।
आचार्य जी आपने बहुत अच्छा सवाल किया। वास्तु वाक्य ही एक शास्त्र है और ये 5000 old Indian ancient architect science है। अब इस साइंस को अगर जो भी कोई वास्तु से रिलेटेड लोग होंगे या वास्तु कंसल्टेंट होंगे, अगर इसको सही फाइव एलिमेंट्स को समझे बिना अगर ये किसी को डरा देते हैं कि अगर तुमने घर में ये नहीं किया, ये डायरेक्शन नहीं हुआ, ये नहीं हुआ तो आपके साथ ये बुरा हो जाएगा, ऐसे डेथ हो जाएगी, अर्ली डेथ हो जाएगी, अगर वो कुछ ऐसे डर को डालते हैं तो वो एक अंधविश्वास भी बन जाता है। मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि जैसे आप बताते हैं astrology, this is also a science. Astrology जो है साइंस है, वो इंडिविजुअल आप एक आदमी के उनके डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से बनाते हैं, उसके हिसाब से बताते हैं। और वास्तु क्या है, वो आपके घर की, अपने ऑफिस की, आपके ऑफिस की एस्ट्रोलॉजी है। मीन्स कि घर की जो कुंडली है, घर की दीवारों की, घर की डायरेक्शंस की जो कुंडली है, उसको वास्तु बताती है। और जो हमारी दूसरी एस्ट्रोलॉजी है जो आचार्य जी बताते हैं, वो इंडिविजुअल आपकी है। अब क्या है, लोग इसको अगर डरा कर कोई अंधविश्वास डाल देते हैं तो वो अंध, डरा कर परेशान कर देते हैं तो वो अंधविश्वास बन जाता है।
लेकिन अगर हम प्रॉपर फाइव एलिमेंट्स को, जहाँ फायर है, वाटर है, एयर है, अर्थ है, स्पेस है, कि इनकी कहाँ कहाँ ज़रूरत है, इनसे हमें क्या क्या फ़ायदा हो सकता है, अगर आप इनको बराबर बैलेंस में करके चलेंगे तो यहाँ हमारे को बिल्कुल ये साइंस हमारे को रिमार्केबल रिजल्ट्स देगी। अगर हम नाक के रास्ते पे मुंह ले जाए, मुंह के रास्ते नाक ले गए तो क्या दिखेगा?
आ, रेवा जी, अफसोस की इस बात की बात है, मैं कहना चाहूँगा लिसनर्स को थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। लिसनर्स, यहाँ पर हमारा यह उद्देश्य नहीं है कि आप रेवा जी को बुलाएं तो बिजनेस के लिए, आचार्य जी को बुलाएं तो बिजनेस के लिए।
जी नहीं, बिल्कुल बिल्कुल
हमारा यह उद्देश्य है कि आपको सही जानकारी प्राप्त हो। और देखो, फल देना परमपिता परमेश्वर के हाथ में होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम लोग कर्म करते हैं, हम लोग रास्ता बताते हैं, लेकिन ये कहो कि हम जादू की छड़ी घुमा करके आपकी भाग्य की रेखा को जैसे आप चाहते हैं वैसे बदल दें, वो तो संभव नहीं है।
और साथ में आचार्य जी, जो भी हम बताते हैं लिसनर्स, मैं आपको ये भी बताऊं, ये हमारा एक्सपीरियंस के अलावा हमारा अध्ययन है, हमारी अपनी स्टडीज़ हैं जो हम कितने सालों से रिसर्च कर रहे हैं, स्टडीज़ को कर रहे हैं और प्रैक्टिकल उसको अपनी लाइफ में लेके घर में इसको प्रैक्टिकल करके अपने एनवायरनमेंट में हम आपको शेयर करते हैं आपके साथ।
लेकिन रेवा जी देखिए, आ, आप जो है वास्तु से जुड़े हुए प्रश्नों को लेकर के लोगों के यहाँ विजिट करती हैं और परमात्मा की कृपा से बहुत सारे लोगों के बीच में बे एरिया और बहुत सारे स्टेट्स में भी मुझे भी जाने का मौका मिलता है। लेकिन मैंने कुछ अपना मैं आ, आत्मा को ठेस पहुंचता है और मन को मन बहुत दुखी होता है कि बहुत सारे ऐसे लोग जो हैं, लोगों के यहाँ जा कर के ऐसा अपनी पर्सनल बेनिफिट के लिए, खुद के स्वार्थ के लिए, व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए लोगों को मिसगाइड कर देते हैं, जिनको कि सच बताऊं बहुत अफसोस है कि एक गायत्री मंत्र शुद्ध रूप से वो उच्चारण नहीं कर सकते हैं और 50 दिन का अनुष्ठान करने के लिए लोगों को भ्रमित करते हैं।
जी
ऐसे ही वास्तु दोष के बारे में, वास्तु क्या है, वास्तु का मंत्र क्या है, वास्तु की दिशाएं क्या हैं, वास्तु के नेवल पॉइंट्स क्या हैं, नेवल पॉइंट से डायरेक्शन का क्या संबंध है, उन डायरेक्शंस का हमारे ग्रहों के साथ क्या संबंध है, इसकी जानकारी है नहीं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं
लेकिन वास्तु विशेषज्ञ बन करके बहुत सारे लोगों को दिग भ्रमित कर रहे हैं, डाउट में डाल रहे हैं। तो लिसनर्स, मैं आपसे एक ही निवेदन करना चाहूँगा कि हम लोग यहाँ बिजनेस के लिए नहीं आते हैं, हम यहाँ पर मार्गदर्शन के लिए आते हैं। आप संतुष्ट हों पूर्ण रूप से, तभी इसके लिए आगे आप बढ़ें। और निश्चित रूप से मैं कह सकता हूं कि रेवा जी 25 वर्षों से भी अधिक का अनुभव रखती हैं वास्तु के क्षेत्र में। आप इनकी जो है, इनका सहारा लेकर के यदि वास्तु पर विश्वास करते हैं तो उससे रेमेडीज को लेकर के अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं।
आचार्य जी। इसमें मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगी लिसनर्स को कि आप खुद भी आप अपने घर के बारे में देख सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम्स हैं। उस प्रॉब्लम्स को जैसे कि मैं आपको कई बता कई बार शेयर करती हूँ कि साउथ ईस्ट में अगर आपका बेडरूम है तो क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं।
अगर वाकई ही साउथ ईस्ट में बेडरूम है और आप उस प्रॉब्लम के दौर से गुजर रहे हैं, it means कि there is vastu defect. जी हाँ, ये मैं ज़रूर कहती हूँ। और अगर हम उसकी रेमेडीज़ करते हैं, जैसे कि एडवाइस करते हैं कि अगर हम रिनोवेशन नहीं कर सकते, रीमॉडलिंग नहीं कर सकते, तो हम छोटे छोटे प्रोडक्ट्स, अगर आपको एक मिरर भी घर पे प्लेस करना है, अगर वॉल क्लॉक लगानी है तो उसको या कलर को जगह देनी है, तो अगर हम प्रॉपर डायरेक्शंस के हिसाब से एलिमेंट्स को नज़र में रखते हुए करेंगे तो आप जितनी भी आपके घर की नेगेटिविटी है वो दूर होगी, आप प्रॉस्पेरिटी पा सकेंगे, वेल्थ पाएंगे, फेम पाएंगे, हेल्थ, अच्छी हेल्थ पाएंगे, अपने रिलेशंस को और स्टेबल कर सकेंगे और अपनी हर चीज़ में ग्रोथ भी पाएंगे। तो आचार्य जी, मैं लेती हूँ पहले कॉल, फिर मैं देती हूँ।
गुड जी, कॉल मिल रहे हैं, बहुत सारी चर्चाएं हो गई आज।
Yes, you live on air.
हाँ जी रेवा जी, मेरा एक सवाल है जी, मैं बैम्बू ट्री रखना चाहता हूँ घर में, वो, वो किस तरह रखना, कहाँ पर रखना है ये
क्या रखना चाहते हैं जी?
बैम्बू का ट्री?
अच्छा, बैम्बू रखना चाहते हैं आप। उसको देखिए, थ्री स्टिक्स वाला छोटा जो भी रखेंगे उनको आप टॉयलेट में रखिए ताकि जितनी भी नेगेटिविटी हो वो एब्जॉर्ब करते हैं। लेकिन अगर आप फाइव स्टिक्स का या नाइन स्टिक्स का रखें, उन्हें आप नॉर्थ डायरेक्शन में बच्चों की स्टडी टेबल पे भी रख सकते हैं, अपने डेस्क पे भी रख सकते हैं अगर आपका ऑफिस हो तो।
नहीं, फाइव सिक्स और नाइन सिक्स से क्या मतलब है?
फाइव स्टिक्स जो होता है ये बच्चों की स्टडीज़ के लिए बहुत अच्छा होता है, बच्चों को ये काफ़ी हेल्प करता है स्टडीज़ के लिए। नाइन स्टिक्स का जो होता है वो आपको पैसे की ग्रोथ के लिए अच्छा होता है आपके।
नहीं, ये नाइन और सिक्स का क्या मतलब है? नौ बैम्बू होने चाहिए उसमें?
हाँ, नॉन नाइन स्टिक्स होनी चाहिए आपके पीछे।
नहीं, उसमें नाइन बैम्बू, नाइन बैम्बू होंगे या उसका क्या मतलब हुआ?
हाँ, नाइन बैम्बू जो लंबी स्टिक्स होती हैं उसमें नाइन बैम्बूज ले लीजिए या सिक्स फाइव बैम्बूज का ले लीजिए और थ्री बैम्बूज वाला जो हो उसको बाथरूम रेस्ट रूम में जगह दीजिए।
अच्छा, नाइन बैम्बू वाला वो, वो घर के लिए ठीक है, वो मनी ग्रोथ के लिए।
हाँ जी, नॉर्थ नॉर्थ की तरफ रखिए इसको।
और उसको कौन सी बॉल के साथ में रखें ज़्यादा?
नॉर्थ नॉर्थ के डायरेक्शन में कहीं पे रख दीजिए और एक उस पर रेड रिबन जरूर लगा होना चाहिए और उसमें एक पैनी भी जरूर डालें।
अच्छा, पे, पेनी अपने जो, अच्छा कॉइन।
हाँ जी, पैनी, क्योंकि उसका उसका मेन रीज़न है कि कॉइन को उसके फाइव एलिमेंट्स आ जाते हैं, air, water, earth, fire, space, इसलिए इसका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। इसमें हमारे फाइव एलिमेंट्स आते हैं। प्रॉपर इसको नॉर्थ में जगह दीजिए, प्लस रेस्ट रूम की जितनी नेगेटिविटी होती है ये एब्जॉर्ब करते हैं। This is what.
तो अच्छा, एक मैंने पूछा, मेरे डोर जो खुलता है मेन डोर, उसके बिल्कुल सामने विंडो है, तो विंडो, विंडो का तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता या डोर?
हाँ जी, नहीं नहीं, ऐसे नहीं, डोर के सामने विंडो मैं समझी नहीं।
तो जैसे ये डोर है, एक पीछे बैक यार्ड में विंडो है, मेन डोर के बिल्कुल सामने सामने बैक यार्ड में विंडो दिखती है।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आप वो विंडो बंद ही रखते होंगे मोस्टली कि खुला रखते हैं?
अच्छा, सिर्फ नहीं, विंडो तो वैसे बंद रहती है, सिर्फ स्लाइडिंग डोर है वो तो बस वैसे ही।
कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है जी।
हाँ जी, अच्छा अच्छा, तो डोर के सामने डोर तो मैंने सुना है कि बुरा होता है, ठीक नहीं होता।
हाँ जी, हाँ, विंडो अगर सामने है, बंद है, then there is no problem.
हाँ जी, ठीक है, thank you
ठीक है जी, you are welcome जी। लेते हैं अगली call. Yes, you are live on air. Yes, you are live on air. मुझे लगता है I am sorry, call drop हो गई है, लेकिन कोई बात नहीं, आप हमें कॉल कर सकते हैं 408-912-5565।
सो, अगर आप स्टूडियो में कॉल कर रहे हैं रेवा जी से बात करने के लिए तो अगेन नंबर है 408-912-5565 और रेवा जी का पर्सनल नंबर है 510-868-3338।
Yes, you are live on air. आपकी कॉल ड्रॉप हो गई है।
कॉल ड्रॉप हो गई है, कोई बात नहीं, आप दोबारा फिर ट्राई कर सकते हैं। 408-912-5565, 408-912-5565। रेवा जी, तो ये अंधविश्वास के बारे में तो आपने हमें थोड़ी सी जानकारी दिया, लेकिन हमारा कॉलर्स जो है कहीं वो अंधविश्वास में तो नहीं पड़ा हुआ है, जरा इसको जरा चेक करें।
<laughs> जरूर मैं लेने की चाहती हूँ। I think अभी जी हाँ लेते हैं। Yes, you are live on air. Yes, you are live on air.
I would like to reach Rewa.
जी हाँ बताइए।
हाँ रेवा जी, अ, ये मेरे बेडरूम के बारे में है। My house faces north and the bedroom runs from the north, facing north right up to the south, ऐसे लंबा सा बना है।
hmm hmm हम्म हम्म
So and it is on the eastern side.
Hmm
So it, it's like, uh, you know, north facing, uh, e- uh, south पे है the bathroom, south east corner पे बाथरूम है।
hmm हम्म हम्म
जो मेन बेडरूम है वो नॉर्थ ईस्ट की तरह है।
हम्म हम्म। आप देखिए, अगर आपको मैं बता दूँ कि अगर आप कह रहे हैं बेडरूम नॉर्थ ईस्ट की तरफ है, अगर आप इसको चेंज कर सके तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि साउथ ईस्ट में ही आप बता रहे हैं बाथरूम है, south east related with the fire element, जहाँ पे अगर हाँ साउथ ईस्ट के बदले अगर ईस्ट में बाथरूम होता या रेस्ट रूम टॉयलेट सीट होती तो that was okay, लेकिन south east was south east है तो वो सही नहीं है। अगर आप उसको चेंज करती हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं कर सकती तो आप रेमेडी के लिए उससे हेल्प ले सकती हैं।
जी, because it is rented घर है तो हम शायद बदल नहीं पाएँगे।
जी। नहीं, उसमें आप एक रेमेडी कर सकती हैं। सबसे पहले कि आपका जो जहाँ पर आपका बेडरूम है उसको एक्सट्रीम उसका साउथ वेस्ट की तरफ आप अपने बेड को कर दीजिए, आपका सर साउथ की तरफ होना चाहिए, एक्सट्रीम साउथ की तरफ, साउथ वेस्ट में कर दीजिए। सेकेंडरी नॉर्थ वेस्ट जहाँ आपका बेडरूम है, देखिए कि वहाँ पर नॉर्थ वॉल पे अगर मिरर है that is good, but it should not reflect your body at all.
Okay,
Third, आप उसके ऊपर में सिल्वर वायर को जरूर जगह दीजिए।
नॉर्थ वॉल पे?
नॉर्थ वॉल का एंट्रेंस, जहाँ आपका एंट्रेंस बेडरूम का डोर है, उसके बाहर की साइड पे आप सिल्वर वायर लगा दीजिए।
अच्छा।
नेक्स्ट, अपने रूम के बीच में उस बेडरूम में वाटर को कहीं जगह नहीं दीजिए, वाटर से रिलेटेड कुछ भी जगह मत दीजिए।
जी जी।
ठीक है जी,
Okay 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 ji, thank you so much.
You welcome. लेते हैं next call. Yes, you are live on air.
Hello?
Yes,
Is it Ragaji?
Hello,
Is it Ragaji?
Yeah I am Rewa here. Yeah
Uh, uh, my name is Abraham. I don't speak uh, Punjabi or Hindi. It's okay.
No problem, you can speak in English.
Can I? Okay.
Yes.
Uh, okay. Uh, my uh, uh, problem is since two months from second week of June onwards, I suddenly got sick and uh, I still uh, feeling sick. And what happened is on first week of uh, June, I saw uh, two, uh, you know, the garden snakes inside our garage.
Hmm,
That was the first time in 10 years' time I am seeing a snake. And I caught both, both of them.
hmm,
It was a small one, and I killed them. And after that, the second week of June onwards, I got sick, uh, my stomach, and I am still.
hmm, Hmm. I think आपका कॉल ड्रॉप हो गया है, लेकिन if you are having any question no problem, I think your call has drop. Call me after the show 510-868-3338। Next call. Yes, you live on air.
Hello Rewa ji, मुझे ये पूछना है कि आप जो बोलते हैं घर का एंट्रेंस है वो उसका डायरेक्शन सही होना चाहिए, सही का क्या मायना है और साउथ डायरेक्शन या वेस्ट, वेस्ट डायरेक्शन को इतना अच्छा क्यों नहीं बताया गया है?
जी हाँ, बताइए। हम्म, हम्म, हम्म। ठीक है, दैट्स वेरी गुड डियर, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि अगर हम, this is totally a science, अगर नॉर्थ डायरेक्शन जनरल हम बोलते हैं north east and north east is the best direction if your house is facing to this direction. Reason क्या है? क्योंकि नॉर्थ से हमारे को मैग्नेटिक वेव्स मिलती हैं, अल्ट्रा रेज आती हैं, सनलाइट मिलती है हमारे को ईस्ट से। आफ्टरनून तक चलते चलते यही अल्ट्रा रेज हमारी इंफ्रा रेज में कन्वर्ट हो जाती हैं। सेकेंडरी, अगर हम वैसे देखते हैं कि साउथ 90 डिग्री एंगल पे अगर आप साउथ देख रही हैं तो वो घर आपका ठीक है, लेकिन अगर साउथ वेस्ट की तरफ आ जाती है तो उसको हम ठीक नहीं मानते। उसका रीज़न इंफ्रा रेज के अलावा क्या है कि जो हमारे को पॉजिटिव एनर्जी, जो हमारे को मैग्नेटिक वेव्स रोज रेज हमारे को जो नॉर्थ की तरफ से आ रही हैं, अगर हमारा साउथ खुला होगा, साउथ वेस्ट की तरफ में अगर हमारा डोर होगा तो जितनी एनर्जी है वो हमारी एकदम बाहर चली जाएगी। South, south west is the bottom of the Vastu Purusha and north is the head of the Vastu Purusha. अगर आप कभी भी देखें कि इस हेड के साथ में नॉर्थ को रिलेटेड किया गया है, मीन्स कि जितना अगर आपका नॉर्थ नीट क्लीन लाइट होगा उतनी ही आपके बीच में पावर होगी, ताकत होगी। और जब हमारा दिमाग हमारा हल्का होगा, अच्छी सोच होगी, अगर उतना ही वेट हमारी टांगे ठीक ले पाएंगी। अगर नॉर्थ हमारा हैवी हो जाएगा तो नीचे हमारी टांगे नहीं ब्लॉक लेंगी। तो सीधा रास्ता यही है कि नॉर्थ से आपको पैसा आ रहा है, पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं, अल्ट्रा एनर्जी आ रही है। साउथ अगर ब्लॉक होगा, साउथ अगर हैवी होगा तो दैट is our bank, वो उसको स्टोर करके रखेगा। तो इस हिसाब से according to the Vastu principles, if generally we focus the north and east, north east is the best direction if our house is facing, और साउथ उससे हमारा ब्लॉक हो जाता है, साउथ हमारा हैवी हो जाता है। This is the reason.
और अगर साउथ भी अच्छा है, साउथ अगर आपका तब अच्छा है डियर, अगर आपके नॉर्थ की तरफ अगर आपको ज़्यादा ओपन स्पेस हो तो।
तो मतलब बैकयार्ड अगर नॉर्थ में है हमारा पूरा खुला,
जी जी,
तो हमारा साउथ ठीक है।
देन साउथ इज ठीक है, लेकिन उसके साथ में ऐसा नहीं है कि जैसे ही मैंने साउथ के अंदर एंटर किया और आपने लिविंग रूम दे दिया, अब वहाँ हमारे को लिविंग रूम नहीं चाहिए। लिविंग रूम, फैमिली रूम आप बाहर नॉर्थ की तरफ पीछे ले जाइए, लेकिन साउथ में अगर मैं एंटर कर रही हूँ तो लेफ्ट साइड में जहाँ पे, अ, साउथ लेफ्ट आता है, that is, अ, आपका साउथ वेस्ट आ जाएगा अंदर एंटर वक्त में, तो वहाँ पर आपका ज़रूर कोई मास्टर बेडरूम नीचे होना चाहिए या उसके ऊपर हो। अगर ऊपर पे हमने मास्टर बेडरूम साउथ वेस्ट में किया है तो नीचे की साइड में आप वहाँ पर हैवी फर्नीचर रखे, कुछ भी रखे, उसको ब्लॉक करिए, उसको बंद रखिए, वहाँ पर विंडो नहीं होनी चाहिए, a solid wall should be there.
तो अपन जैसा सोचते हैं कि साउथ में अगर विंडोज रहती हैं तो सर्दियों में धूप अच्छी आती है घर में, उसका क्या रहेगा?
यही आप सोचते हैं, वो दोपहर तक है, 12 बजे तक, 1 बजे तक मैंने आपको बताया कि वही सनलाइट एनर्जी जो अल्ट्रा रेज होती हैं वो इंफ्रा रेज बन जाती हैं और वो क्या होती हैं कि हमारे को नेगेटिव अप्रोच देती हैं। अगर हम एस्ट्रोलॉजी भी अगर आप देखते हैं, प्लैनेट्स को भी डियर अगर आप नज़र रखते हैं तो south is related with whom? South is related with the Mars, south west is related with the Rahu and west is related with the Saturn. South को हम लोग यम का एरिया भी मानते हैं। आई क्रॉस माई फिंगर, अगर किसी की डेथ हो जाए तो उसकी डेड बॉडी जब निकालते हैं तो जब पाँव होते हैं वो साउथ की तरफ करके निकाले जाते हैं, तो साउथ के एरिया को हमेशा यम का माना जाता है। लेकिन दूसरी तरफ वही साउथ अगर हम ब्लॉक कर दें, उसको हैवी कर दें, वहाँ हैवी फर्नीचर कर दें, वहाँ विंडो नहीं रखें, तो यही साउथ हमें फ़ायदा देता है। वो क्यों? क्योंकि नॉर्थ की तरफ की जितनी भी एनर्जी आ रही है, पॉजिटिविटी आ रही है, वो आ रही है, वो स्व-, वहाँ पे ब्लॉक होनी शुरू हो जाती है, घर में रहती है और कहीं से भी हमारे को नेगेटिविटी घर के अंदर नहीं आती और आपको फ़ायदा ही फ़ायदा है।
अच्छा, एक और क्वेश्चन है मेरा कि नॉर्थ में अगर टॉयलेट फॉर्म्ड है, ऑलरेडी है, तो आपने बताया है कि वहाँ पे बैम्बू स्टिक रख दो, लेकिन is that a solution और it's like a way towards it?
आपसे रिक्वेस्ट है कि <laughs> मेरी आपसे, आपसे
हाँ, लिसनर्स, आप please don't make us wrong and बहुत सारे कॉलर्स हैं। If you have a question one, एक से ज़्यादा दो हैं तो आप रेवा जी से बाद में आप संपर्क करें, रेवा जी के टॉक शो के बाद में।
क्योंकि मेरे कॉलर्स आप मुझे करिए, मैं ऐसी कोई बात नहीं, आप मुझे पूछ सकती हैं, शो के बाद कॉल कर लीजिए प्लीज़,
हाँ, शो के बाद में पूछ करें, सिर्फ वन क्वेश्चन यहाँ पर प्लीज़। ओके।
Thank you so much Rewa ji.
मुझे कॉल करिए। You are welcome. 510-868-3338 पे कॉल करिएगा। लेते हैं next call. Yes, you are live on air.
Hi, hi, uh, good afternoon, Rewa ji. I have one question.
Good afternoon Ji, you welcome dear.
Uh, is it good to keep peacock feathers in the house?
That is the best.
लेकिन, लेकिन, लेकिन मैं यहाँ पर जोड़ना चाहूँगा कि आप डबल पिकअप जो है रखिएगा।
<laughs> बिल्कुल, आप एक पेयर लीजिए। और मैं सबसे एक बात बताऊँ, मैं खुद customise peacock, original peacock feathers को बिल्कुल फ्रेम करके उसको एनर्जाइज करके भी देती हूँ। अगर आप कभी भी, आपसे मैं क्लाइंट्स बताना चाहूँगी, बच्चों के रूम में आप अपने नॉर्थ वेस्ट, अगर न्यूली वेड्स हैं तब भी अपने बेडरूम के बाहर कहीं पे भी, पर उसको पेयर रखिए, सिंगल मत रखिए। इवन अपने वर्क बिजनेस प्लेस पे भी ओरिजिनल पीकॉक फेदर को आप रखिए, तो आप रिजल्ट्स ही देखिए क्या मज़ेदार रिजल्ट्स हैं इसके।
फ्लावर वास में बंच रखा तो चलेगा क्या?
तो भी, तो भी चले, तो भी चलेगा, तो भी चलेगा, तो भी चलेगा, लेकिन एक पेयर बना के बच्चों के रूम में, अपने बेडरूम में या अपनी वर्क प्लेस पे जरूर रखिएगा।
Because I have a bunch of peacock feathers. Okay, good, thank you so much.
You are welcome. लेते हैं next call. Yes, you are live on air.
Uh, hello, uh, Ragachi?
हाँ जी, मैं रेवा बोल रही हूँ।
Okay, uh, my, my name is Abraham. Uh, I'm calling from Tracy, California.
Uh, yeah, Abraham, I think uh, you're having some health problem. You were discussing, your call dropped me. There's no problem because I just want to know which direction your house is facing. You just find out which direction your house is facing, where are you sleeping. All directions must be uh, well known to you. Then call me after the radio show at 510-868-3338 or email me whatever your question. Definitely I'll give you the answer, dear.
What, what is the email address, ma'am?
Divine A V C at gmail dot com.
Divineabc at gmail dot com.
A, A for apple, V for Victor, C for cat.
Yeah. Okay, divineabc at gmail dot com.
Yes, you just email me your question, okay?
Okay, and, and the phone number you said is 510-868-3338?
Yes.
Okay, okay, I'll, I'll, I'll email and I'll call uh, to make an appointment.
Ha, but you must, you must know every each and every direction, okay?
Thank you. Okay, okay, ma'am.
Thank you.
Okay, thank you.
लेते हैं next call. Yes, you're live on air.
Hello?
Yes.
Yeah, I need to ask some questions with uh, Revaji.
Yeah. Mm-hmm. You're welcome, dear. Hello.
Hello?
Yes, speak out. Hello.
Is that Re- Are you Reva?
Yeah, I'm listening. You're, yeah, I'm, I'm Reva.
Are you Reva?
Yes, I'm Reva. Speak out.
Oh, okay. See, I need to know what is uh, Vastu है क्या?
This is science. This is ancient Indian science. This is totally 5,000 year old <laughs> Indian ancient architect science, and it is related with our five elements. You have to balance all five elements, that is air, water, earth, fire and space. Hello?
Hello.
Hello, yes, you're live on air?
Okay, I have a question. Uh, You know, in my bedroom, um, there's a beam where my uh, bedroom is there.
Oh.
I mean, on, on the top of my bed.
Mm-hmm.
And somebody told me it's not good, and I feel like so much depressed when I wake up in the morning.
Mm-hmm. You're right. You're right. Who has ever told you that is very right कि बीम के नीचे सोना या बीम के नीचे आप बैठते हैं तो आपको काफ़ी स्ट्रेस देता है, लॉट्स ऑफ स्ट्रेस और रेस्टफुल लाइफ, बेवजह आपको you can say कि हेल्थ इश्यूज एंड, uh, Any negative, all negative thoughts you will get. तो अगर आप उसको स्विच कर सकते हैं बेड को, that is the best.
Right, right, yes.
And if you can not, then you can take the help from me. उसमें we are having a some customise products also of the pyramids, और you can put a pair of flute also on that beam.
क्या उसका pair of flute like bansuri, you mean?
बांसुरी, बांसुरी, हाँ, बांसुरी, यस, बांसुरी होता है। उसको आप रेड, रेड थ्रेड के साथ में उसको टाई करके अगर पेयर को आप प्रॉपर लगाएँ, लेकिन उसके लिए आप मुझे ईमेल करेंगे तो मैं आप उसको प्रॉपर उसका पिक्चर आपको भेज सकती हूँ, the way you have to hang it on there.
उसको ऊपर। Okay, I, I have a question. I don't know if it's a question or not. Um, uh, should I ask uh, uh, right now? If if uh, I ask you to come to my home to see everything and all that consultation, so so
Yes, I do visit, ऐसा कोई नहीं है, मैं विजिट करती हूँ। उसके लिए आप मेरी वेबसाइट पे विजिट करेंगे, you will get the details, that is W W dot divine Vastu dot net. You visit my website, और अगर आपका कोई क्वेश्चन है और या मुझसे स्केड्यूल करना चाहते हैं for my visit, I always visit the sites, plots, hotels and the liquor stores, every place I do visit. आप मुझे कॉल कर सकते हैं उसके लिए।
चलो ठीक है। उसमें कोई डील भी है कि अगर मैं घर का भी कराऊँ, बिजनेस का भी कराऊँ और <laughs>
<laughs> चलिए, ऐसा है, वो जो कहते हैं ना डील, अभी मैं इस समय रेडियो शो पे हूँ, आप लोगों की सर्विसेज पे हूँ, लेकिन अगर आपका कोई ऐसा सवाल है तो मुझे शो के बाद कॉल करिएगा या मेरी वेबसाइट पे visit.
चलो ठीक है, that's fine. Thank you, thank you very much.
You welcome. तो जल्दी से, अब मेरा समय बहुत कम रह गया है callers, I am really sorry कि मैं आपकी कॉल्स नहीं ले पा रही हूँ, लेकिन आप शो के बाद कॉल करिए। आचार्य जी ने मेरे से सवाल किया है फाइनेंस के लिए कि फाइनेंशियल सक्सेस कैसे मिले, तो उसके लिए मैं आपको यही बताना चाहूँगी कि north should be considered the best direction for the success of the finance. अगर आपका नॉर्थ में, बहुत छोटी छोटी टिप्स अब आपके साथ शेयर करने के लिए जा रही हूँ। अगर आप देखते हैं कि फाइनेंशियली आपके लॉसेज हो रहे हैं, ग्रोथ नहीं हो रही, तो सबसे पहले आप जल्दी से जाइएगा घर पे, या अभी आप घर पे हैं तो देखिए कि कहीं वाटर लीकेज तो नहीं है, कहीं पानी तो नहीं ड्रॉप कर रहा, या कहीं पे ड्रेनेज ब्लॉकेज तो नहीं है। If something is like this, it means कि तभी आपको फाइनेंशियली लॉसेज हो रहे हैं, जल्दी से उसको फिक्स कर दीजिएगा। इसके साथ में और भी बहुत ज़रूरी है, दैट इज़ द ट्रैश। जो आपका ट्रैश है, ट्रैश बिन्स आर कहीं आप नॉर्थ या नॉर्थ ईस्ट में तो नहीं रख रहे। It should be always in the west और north west, second sorry only on the north west. और कभी भी आप इवनिंग टाइम में ट्रैश नहीं करें। थर्ड जो मैं आपसे शेयर करने के लिए जा रही हूँ, any electronics. Any electronics means might be the computers ले लीजिए, ब्लेंडर्स ले लीजिए, प्रेस ले लीजिए, मिक्सी ले लीजिए। If they are not working in, in working position, तो आप उनको या तो ठीक करवाइए या आप उनको भी ट्रैश कर दीजिए। ये छोटी सी बातें हैं, कहने को आपको हंसेंगे कि अगर पानी का, पानी का स्लोप अगर नॉर्थ से साउथ की तरफ जा रहा है या वेस्ट से ईस्ट की तरफ जा रहा है तो भी हमारे को फाइनेंस के लॉसेस होते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना है, वेयर is, आप अपने साउथ को हैवी कर दीजिए या ड्रेनेज का थोड़ा सा रास्ता चेंज कर दीजिए।
नेक्स्ट, बैम्बू प्लांट्स के लिए, जैसे हमारे पहले ही एक कॉलर ने हमसे सवाल किया था, अगर कहीं पे हमारे को फाइनेंशियली ग्रोथ हमारी रुक रही है वर्क प्लेस पे, तो आप अगर देखते हैं नॉर्थ की वॉल नहीं है तो वहाँ एक छोटा सा मिरर लगा दीजिए। साथ में अगर आप अपना घर से ऑफिस या बिजनेस कर रहे हैं तो प्लीज़ अपने बेडरूम से बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि बेडरूम से जो आपकी पॉजिटिविटी है तो होगी ही, लेकिन जो इलेक्ट्रॉनिक्स को आप यूज़ कर रहे हैं वो आपके टेम्परामेंट को इतना करेंगे कि वो नेगेटिविटी में लेकर आ जाता है। तो कोशिश करिए कि अगर आपका वर्क हो, बिजनेस हो, आप उस जगह पे नहीं करके आप उसके लिए सेपरेट कॉर्नर बनाइए। आपका कोई भी सवाल हो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, चाहे वो कोई लिकर स्टोर हो, चाहे गैस स्टेशन हो, होटल हो, मोटल हो, रेस्टोरेंट हो, या आपका कोई भी सवाल हो। अब मैं कॉलर्स कॉल तो नहीं ले पाऊंगी, जाते जाते आपको टिप जरूर देना चाहूँगी how to get the financial growth. अब ध्यान से लीजिए, the four left hand corner as you enter your office in your wealth prosperity corner. This corner should be clutter free, well illuminated, which ensures your prosperity. So energize your prosperity corner and that must be the north. जितना नॉर्थ को आप एनर्जाइज करेंगे, नॉर्थ ईस्ट को करेंगे, उतना ही पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे। मेरा समय हो गया है, जा रही हूँ और जाने से पहले इतना करूँगी, ज्योतिष से जुड़ा सवाल हो तो कॉल करें आचार्य जी को 408-480-5477। रेवा से जुड़ा सवाल हो जो लेकर जाती है दिशाओं की तरफ 510-868-3338। जाते जाते ये शब्द आपके लिए।
दिया जलता है रोशनी देता है, फूल खिलते हैं खुशबू देता है, कुछ करने की तमन्ना हो अगर दिल में तो जमीन क्या आसमान भी साथ देता है।
तो
जय माता दी।